जो सुप्रीम कोर्ट आज तक अपने सुप्रीम कोर्ट में जाति के आधार पर जज नियुक्त नहीं कर पाया है, जिस डी वाई चंद्रचूड़ जो चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके परिवार में इनसे पहले इनके पिताजी और दादाजी भी चीफ जस्टिस रह चुके हैं। आज वही सुप्रीम कोर्ट देश के अंदर शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को मिलने वाले आरक्षण पर कहता है कि कोटे में कोटा होना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है बोल पिचासी। दो दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के आए जजमेंट पर देश भर के तमाम समतावादी लोगों में इस जजमेंट को लेकर के चर्चा का माहौल गर्म है। जहां एक तरफ नेता कुछ समर्थन कर रहे हैं, धर्मेंद्र यादव समाजवादी पार्टी के नेता हैं, उन्होंने कहा है कि हम तो इस फैसले का काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे। वहीं कुछ नेता जो है वो इस पर गोलमोल जवाब दे रहे हैं, चाहे शायद उनको अपने वोट बैंक की चिंता हो सकती है। मायावती जी का ट्वीट कहीं ना कहीं ये बताने के लिए काफ़ी है कि वो गोलमोल स्थिति में हैं। चंद्रशेखर रावण ने कहा है कि नहीं, ये समाज को बांटने की कोशिश की जा रही है। वहीं चिराग पासवान ने कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा दोबारा खटखटाएंगे और इस पर पुनर्विचार याचिका जो है हम वो डालेंगे। आखिरकार पूरा मामला है क्या, जो कि नेताओं से लेकर के और आम गली मोहल्ले तक चर्चा का माहौल बना हुआ है। तो मैं आपको बता दूं कि शेड्यूल कास्ट को जो मिलने वाला आरक्षण था, शेड्यूल ट्राइब को जो मिलने वाला आरक्षण था पंद्रह फीसद और साढ़े सात फीसद, कुल मिलाकर के साढ़े बाईस फीसद जो आरक्षण शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को मिलता था, अब सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि इसके अंदर पहले ही शर्त यह है कि कोटे में कोटा होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि वर्गीकरण होना चाहिए और तीसरी बात यह है कि क्रीमी लेयर लागू होना चाहिए। तीन मुख्य बिंदु हैं जिन पर सुप्रीम कोर्ट ने मुखर होकर के ये निर्णय सुनाया है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आखिरकार ये चिंगारी लगी कहां से थी और कब लगी और ये कहां से आग सुलगते सुलगते आज 40 वर्षों में 2024 में यहाँ तक पहुंची है। तो मैं आपको बता दूं, जो मेरा अपना रिसर्च है उसमें जो चीज़ें निकल करके सामने आई हैं, मैं आपको बता दूं कि 1975 में सबसे पहले पंजाब सरकार ने ये कहा कि शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को मिलने वाला जो आरक्षण है वो आरक्षण दो कैटेगरी में बांटा जाए, यानी कि ए और बी में। ए में चमार जाति की जो उपजातियां थीं, लगभग जो पंजाब में चमार हैं, रैगड़ हैं, रविदासी हैं, जो चमार और उसकी चार या पांच उपजाति हैं, तो लगभग पाँच छः उपजातियों को ए कैटेगरी में रखा गया था। बी कैटेगरी में वाल्मीकि यानी कि भंगी और भंगी के साथ अन्य जातियों को रख करके आरक्षण को दो कैटेगरियों में बांटा गया था। मैं आपको बता दूं कि ज़्यादातर उत्तर भारत के कई राज्यों में शेड्यूल ट्राइब नहीं है, तो शेड्यूल ट्राइब का जो साढ़े सात फीसद आरक्षण है वो भी शेड्यूल कास्ट को ही मिलता है, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, हरियाणा हो, पंजाब हो, राजस्थान में शेड्यूल शेड्यूल ट्राइब है मीणा के रूप में, बिहार हो वहाँ पर भी नहीं है, बहुत कम है।
तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं साढ़े बाईस फीसद आरक्षण सबसे पहले पंजाब गवर्नमेंट ने बांटा था। उसके बाद में उन्नीस सौ चौरानवे में हरियाणा गवर्नमेंट ने फिर वही पंजाब की तर्ज पर आरक्षण को ए और बी कैटेगरी में बांटा गया। ए कैटेगरी में चमार, जाटव और उसकी उपजातियां रखी गई। बी कैटेगरी में वाल्मीकि और वाल्मीकि के साथ साथ 35 अन्य जातियों को डाला गया। यानी ए और बी कैटेगरी में हरियाणा सरकार ने उन्नीस सौ चौरानवे में ये बांट दिया। उसके बाद में उन्नीस सौ निन्यानवे में तमिलनाडु गवर्नमेंट ने की जो सरकार थी उसने एस सी एस टी को मिलने वाले इस आरक्षण को चार कैटेगरी में बांट दिया, ए, बी, सी और डी। चार कैटेगरी में उन्नीस सौ निन्यानवे में और 2000 में आंध्र प्रदेश सरकार ने ए और बी कैटेगरी में ये बांट दिया कि इस प्रकार से ये आरक्षण होना चाहिए। इन चारों सरकारों ने जब ये 1975 से लेकर के और सन 2000 तक यानी 25 साल में चार गवर्नमेंटों ने, गवर्नमेंट्स ने, राज्य सरकारों ने शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को मिलने वाले बाईस, साढ़े बाईस फीसद आरक्षण को बांटा था, तब इस देश के अम्बेडकरवादी या समतावादी क्या कर रहे थे, ये विचारणीय प्रश्न है। उस समय पर इनका विरोध क्यों नहीं हुआ था? बहरहाल उसके बाद में कुछ लोग सरकारों के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट गए और हाई कोर्ट ने राज्य सरकारों के इस डिसीजन को सही साबित किया। उसके बाद में 2004 में, 2004 से पहले सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया गया और सुप्रीम कोर्ट ने 2004-5 में एक निर्णय दिया आर्टिकल 341 का हवाला देते हुए और चारों सरकारों के इस फैसले को, इस डिसीजन को गलत साबित कर दिया और चार बेंचों की जज और तीन बेंचों की जजों ने इसको निरस्त कर दिया। कुल मिलाकर के यथास्थिति फिर जो आरक्षण की व्यवस्था थी आर्टिकल 341 के तहत वहां चली गई। उसके बाद में 2010 और 11 के आसपास में जो सरकारें इस में हाई सुप्रीम कोर्ट में तीन बेंचों की जजों में हारी थीं, वो 2010 और 11 में फिर दोबारा सुप्रीम कोर्ट की बड़ी बेंच की जजों में फैसले के लिए, सुनवाई के लिए गईं और उनके साथ में वो संगठन जो चमार जाटव या ए, ए कैटेगरी के नहीं थे, बी कैटेगरी में जो शामिल हुए, उनके जो सामाजिक संगठन थे वो भी उनके साथ शामिल हुए। कुल मिलाकर के मुकदमा चला और सुप्रीम कोर्ट ने लगभग 10 साल की से 12 साल की सुनवाई के बाद में 31 जुलाई 2024 को जो फैसला दिया है वो अब समाज के सामने है। मैं यहाँ पर एक बात और बता दूं कि आखिरकार इस प्रकार से समाज में ये, ये दलित समाज में बंटवारा करके सुप्रीम कोर्ट क्या कहना चाहता है। सुप्रीम कोर्ट ने जो बातें कही हैं, जो मैंने स्टार्टिंग में बताई कि तीन प्रकार के मुख्य बिंदु सुप्रीम कोर्ट ने उठाए हैं। पहला वर्गीकरण, दूसरा कोटे में कोटा और तीसरा क्रीमी लेयर। पहले मैं वर्गीकरण पे बात कर लेता हूं। आज की तारीख में जब कहीं शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की सीटों पर योग्य उम्मीदवार नहीं मिलता है तो सरकार कहती है एनएफएस यानी not found suitable, कोई प्रतियोगी नहीं है, इसलिए हम ये सीट जनरल कोटे में डाल दिए, डाल रहे हैं। और दूसरी तरफ सरकार कहती है कि शेड्यूल कास्ट में बड़े क्रीमी लेयर हो गए हैं, लिहाजा इनको इस कोटे से बाहर निकाला जाए। तो सरकार की मंशा भी साफ नहीं है कि वो कहना क्या चाह रही है। दूसरी बात मैं यहाँ पर एक और इसी से मिलती जुलती जोड़ देता हूँ। 2015-16 में जब टीना डाबी ने टॉप किया था तो तब एक नियम और सरकार ले आई थी कि शेड्यूल कास्ट का कोई भी छात्र छात्रा कितने भी नंबर ले आए वो मेरिट में, जनरल मेरिट में नहीं आएगा, वो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब में भी ही रहेगा, यानी उसके नंबर ब्राह्मणों से भी ज़्यादा हो लेकिन वो उधर नहीं जाएगा। तो ऐसे में अगर वर्गीकरण कर दिया जाता है, कोटे में कोटा दे दिया जाता है, तो जो वाल्मीकि भाई हमारे खुश हो रहे हैं, मेरा उनसे सवाल है, मेरे मित्र हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं, हमारे परिवार का हिस्सा है, लेकिन मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, मेरे कड़वे सवाल हैं और जाति के आधार पर मैं आज ये सवाल इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंकि बात जातियों में जाति की सुप्रीम कोर्ट ने सवाल खड़ा कर दिया है, तो फिर मेरे जैसे व्यक्ति को भी जो जाति भी समाज की का सपना देखता है उसको भी आज जातियों पर बोलना पड़ रहा है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो लोग ये कह रहे हैं कि महानगरों में चमार जाटव जो है वो बस गए, महार बस गए, तीन चार जाति मूलत हैं, चमार है, चमार की उपजाति जाटव, अहिरवार, जो दोहरे, सतनामी, चांडाली, ये चमारों की उपजाति हैं, रविदासी, रैगड़ वगैरह, ये लगभग दस बारह पंद्रह चमारों की उपजातियाँ हैं। ये महार महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश का कुछ लगा हुआ हिस्सा, पासवान यानी पासी, और राजस्थान में मेघवाल जिनको कहा जाता है। तो ये पाँच छः जाति हैं जो शेड्यूल कास्ट के पंद्रह सोलह जो सत्रह अठारह फीसद शेड्यूल कास्ट की आबादी है, उसमें लगभग तेरह चौदह परसेंट इनकी जनसंख्या है। अगर मैं कहता हूँ कि वर्गीकरण के आधार पर इन सारी जातियों को पंद्रह में से दस या बारह फीसद आरक्षण दे दिया जाता है और बाकी आगे बचा जो तीन और चार परसेंट आरक्षण है वो जातिगत आधार पर बांट दिया जाता है। एक परसेंट वाल्मीकि को, एक परसेंट खटीक को, एक परसेंट धानक को, अन्य अन्य जो जातियां हैं जो हम बहुत सारी जातियों को जानते भी नहीं हैं। इस बात की क्या गारंटी है कि ये लोग जिन लोगों को आरक्षण दिया जाएगा वो वहाँ पर अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। आज़ादी के पचहत्तर साल के बाद में आज भी वाल्मीकि समाज की स्थिति ये है कि वो कच्छा पहन करके आरएसएस और बीजेपी की, आरएसएस की और बजरंग दल की शाखाओं में तो जा रहा है, लेकिन वो डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ने और समझने की इच्छा उसके अंदर नहीं पनप रही है। वो उसके संवैधानिक राइट्स क्या हैं इसके लिए नहीं लड़ रहा है, बल्कि वो भारत हिंदू राष्ट्र कैसे बनेगा इसके लिए लड़ रहा है। दूसरी तरफ वही वाल्मीकि समाज और वाल्मीकि समाज से मिलते जुलती जो जातियां हैं वो कहीं ना कहीं अपने आप को श्रेष्ठ हिंदू दिखाने के लिए लगा हुआ है, बल्कि आज तक वो मूल धारा में शामिल नहीं हो रहा है। जबकि उसके लिए कुछ ऐसा नहीं है कि चमारों ने कोई अडंगा लगा रखा हो, मेघवालों ने कोई अडंगा लगा रखा हो, महारों ने कोई अडंगा लगा रखा हो, अन्य किसी जातियों ने कोई अडंगा लगा रखा हो, ऐसा कुछ नहीं है। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब में मिलने वाले आरक्षण में पूरा सबको पूरे अधिकार हैं, जो पढ़ेगा वो आगे बढ़ेगा। ऐसे में अगर उसको मौका दिया जाए कि भाई इन सीटों में से दो वाल्मीकि समाज के लोग जो है वो लिए जाएंगे, तो वो क्या लोग वहाँ तक आएंगे? इस बात की क्या गारंटी है कि उन, उनके हिस्से में जो सीटें आई हैं वो एनएफएस करके जनरल कोटे में नहीं डाली जाएंगी तो 99% ये चांस है कि वो सीट ज़्यादातर जनरल कोटे को ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। तो एक तरफ तरीके से शेड्यूल कास्ट के आरक्षण को छीनने की भी ये तैयारी है। और जो वाल्मीकि समाज के लोग खुश हो रहे हैं, चाहे वो लंदन में रहते हो चाहे वो इंडिया में हो, बोल रहे हो, ज्ञानी बहुत सारे हमारे साथी हैं। मेरा उनसे एक सवाल और है कि डॉक्टर अंबेडकर की जो लड़ाई थी वो स्वाभिमान की लड़ाई थी, स्वाभिमान और मान सम्मान की लड़ाई थी। आज मैं दिल्ली में देखता हूं और बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जो वाल्मीकि समाज के लोग हैं उनमें एक परिवार में अगर दो लोगों को नौकरी मिलती है, पति और पत्नी दोनों सफाई कर्मचारी हैं और दोनों को पचास पचास हज़ार रुपये तनख्वाह मिलती है और उसके बाद में वो अपने बच्चों को बेहतर नहीं पढ़ा रहे पढ़ा पा रहे हैं एक लाख रुपए की तनख्वाह में। आज भी नालों के किनारे और रेल की पटरियों के किनारे उनके आवास बने हुए हैं, वहीं रह रहे हैं। आज भी वो अपना मूलत काम नहीं छोड़ पा रहे हैं, वही मवेशी सुअर वगैरह पालने का वो काम कर रहे हैं। और आज की तारीख में भी वो मूल धारा में एक लाख रुपए की आमदनी होने के बाद में मूल धारा में शामिल नहीं हो रहे हैं। दिवाली, होली और अन्य किसी पर्व के मौके के बाद यानी अगले दिन वो किसी घर के सामने बीस रुपये, तीस रुपये और झूठन लेने के लिए खड़े होते हैं। तो ये क्यों नहीं सुधार हो पा रहा है? ये विचारणीय प्रश्न है। ये जरूरी है कि आपके अंदर मान सम्मान और स्वाभिमान उठे, और जिस दिन आपके अंदर स्वाभिमान और मान सम्मान की लड़ाई आप लड़ोगे उस दिन कोटे में कोटे की जरूरत नहीं है। आप चमारों से आगे निकल जाओगे, आप महारों से आगे निकल जाओगे, आप पासियों से आगे निकल जाओगे, आप मेघवालों से आगे निकल जाओगे, आप वहाँ पहुँच जाओगे जहाँ हम आपको देखना चाहते हैं। हमारे जैसे लोग वाल्मीकि बस्तियों में जाते हैं तो हमारी कोई सुनता नहीं है और हमसे कहते हैं कि अच्छा तो तुम बताओगे हमें। जो वाल्मीकि समाज आज तक वाल्मीकि नाम की उधार की पहचान लेकर के घूम रहा है, अगर उसको आरक्षण में कोटे में कोटा या अन्य जातियों को कोटे में कोटा मिल भी गया तो क्या वो उसको संभाल पाएंगे? 2 अप्रैल 2018 को भारत बंद हुआ सी एस टी एक्ट को लेकर के, तो उसमें जो तेरह बच्चे शहीद हुए थे, तो बताइए वाल्मीकि समाज या अन्य जाति के लोग कितने उस आंदोलन में आए थे और तेरहों में कितने वाल्मीकि या अन्य लोग थे? तो शायद शून्य या एक आध कोई हो, ज़्यादातर बारह में से तेरह चमार जाटव थे। तो ये विचारणीय प्रश्न है, इस पर विचार किया जाना चाहिए। ये समाज को तोड़ने की जरूर की का फैसला है। अगर इकट्ठा रहेंगे तो चमार अपना तो बचाएगा ही बचाएगा, लेकिन जब वो सारा बचाएगा तो इसमें अन्य लोगों के भी अवसर जो है वो बने रहेंगे। अगर अपना अपना छोड़ दिया जाएगा तो मुझे नहीं लगता है कि चमार के अलावा या महार के अलावा या मीणा के अलावा दूसरी जातियां जो है वो अपना हिस्सा बचा पाएंगी किसी भी लेवल पर। दूसरा एक सवाल मेरा यहाँ पर और, ये सुप्रीम कोर्ट पर से भी है और इस देश के तथाकथित जो मनुवादी जो अपने आप को सो कॉल्ड हिंदू कहते हैं उनसे भी है। मेरा सवाल ये है कि जब आप क्रीमी लेयर इस देश के अंदर ले आओगे शेड्यूल कास्ट में, तो क्रीमी लेयर के आधार पर जो लोग खासतौर से चमार महार ही निकलेंगे, सबको पता है, यही लोग आरक्षण के बल पर राजनीति में, नौकरियों में, उद्योगों में आए हैं आगे, तो आप इनको कह दोगे कि आप क्रीमी लेयर में आ गए हो, अब आपको शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब का मिलने वाला आरक्षण नहीं मिलेगा। तो अब यह सवाल ये खड़ा होता है तो उनके लिए जनरल कोटे में कितनी सीटें रिजर्व होंगी? अगर सपोज करो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब में से चमार महार और ये जो भी जातियां जो जिनको आप कह रहे हैं कि समृद्ध हो गई हैं, इन जातियों को में से अगर आप दो चार पाँच परसेंट निकाल देते हैं तो क्या पाँच परसेंट और कोटा सवर्णों में से के कोटे में से इनको दिया जाएगा, या वहाँ पर जो जनरल जिसको कहा जा रहा है उनमें से इनके लिए जगह बनेगी? ये बड़ा सवाल है। तो इस वीडियो को बनाने का मतलब मेरा यही था कि पहले तो इस देश के तमाम उन अम्बेडकरवादियों को, समतावादियों को चाहिए था कि जब सुप्रीम कोर्ट में ये मुकदमा 10 साल से चल रहा था तो उसमें क्या चल रहा है, क्या अपडेट उनको देनी चाहिए थी। लेकिन हमारे समाज के बुद्धिजीवी वकील वो या तो बसपा के बसपा के प्रवक्ता के रूप में काम करते रहे, बहन जी को प्रधानमंत्री बनाने का सपना देखते रहे, और कुछ एक वकील जो है वो अपना कहीं ना कहीं ईवीएम को बंद कराने के चक्कर में लगे रहे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पलट करके नहीं देखा कि वहाँ चल क्या रहा है। और इस वर्गीकरण, क्रीमी लेयर और कोटे में कोटे की लड़ाई जो लड़ रहे थे वो कौन थे? वो कपिल सिब्बल और सलमान खुर्शीद जैसे बड़े वकील थे, और हमारे वकील नेता बनने का सपना देख रहे थे और उधर समाज का जो है वो बेड़ा गर्क करने का जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है वो आ गया। इस पूरी बातचीत के बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में बताइए और मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।